हेलो गाइस, कैसे हो? आज हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 1.2। तो चलो पेपर में सॉल्व कर लेते हैं एक्सरसाइज 1.2। देखो फर्स्ट क्या है, थ्री इंटू माइनस वन, ये क्या होगा, आंसर क्या होगा? देखो थ्री इंटू माइनस वन, वो जो थ्योरी था ना, एक पॉजिटिव इंटीजर एक नेगेटिव इंटीजर को मल्टीप्लाई करने से क्या, नंबर को पहले मल्टीप्लाई कर लो, तो थ्री इंटू वन क्या होगा, थ्री, ओके। उसके बाद क्या, वो माइनस साइन डालना है, तो ए हो गया हमारा ए का आंसर, ठीक है। तो चलो बी कर लेते हैं, सिर्फ ए की one and two two five हमने मल्टीप्लाई कर लिया, माइनस डाल दिया, हो गया। तो दूसरा क्या है, देखो टू नेगेटिव इंटीजर, तो वो थ्योरी क्या था, टू नेगेटिव इंटीजर को मल्टीप्लाई करने से नंबर का मल्टीप्लाई करना है और वो जो प्रोडक्ट आएगा उसके पहले क्या साइन होगा, प्लस साइन होगा, क्योंकि देखो A minus A minus multiply होके प्लस हो जाता है। तो ट्वेंटी वन इंटू थर्टी क्या होगा, देखो थ्री से जीरो, जीरो को भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, जीरो है वो भूल जाओ, तो थ्री इंटू ट्वेंटी वन करने से क्या होगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, सिक्सटी थ्री हो गया, जीरो को भूल गए थे, वापस रिमाइंड कर लो, तो ये जीरो रिमाइंड करके इधर लिख लो, हो गया हमारा मल्टीप्लिकेशन। और क्या है, minus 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 into minus plus. अब देखो प्लस लिखोगे कि नहीं लिखोगे तुम्हारा मर्जी है, एक बार मैं लिख ही लेती हूँ। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर वन सी का आंसर। तो नेक्स्ट चलो डी, डी क्या है, वही देखो माइनस इंटू माइनस प्लस, इसमें मैंने प्लस डाला, इसमें नहीं डालूंगी, ठीक है। थ्री वन सिक्स इंटू वन क्या होता है, थ्री वन सिक्स, ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर डी का आंसर। अब देखो क्या है question number E, minus fifteen into zero minus eighteen. तो हमारा एक प्रॉपर्टी था, प्रॉपर्टी में क्या था, मल्टीप्लिकेशन बाय जीरो, वो प्रॉपर्टी क्या, प्रॉपर्टी नंबर थ्री में था। तो जीरो के साथ जो भी इंटीजर मल्टीप्लाई करो आंसर क्या होगा, जीरो होगा। तो ए ये क्या है, लेफ्ट साइड राइट साइड भूल जाओ, जस्ट जीरो लिखो, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एफ क्या है, देखो क्वेश्चन नंबर एफ में है minus twelve into minus eleven into ten. तो फर्स्ट ए दोनों को मल्टीप्लाई करो, ठीक है। तो माइनस इंटू माइनस क्या होगा, प्लस होगा, तो एक बार लिख लेते हैं प्लस, और क्या twelve into eleven, twelve into eleven multiplication ऐसे करो, देखो ट्वेल्व इंटू इलेवन, तो पहले वन और टू लिख लो। अब वन प्लस टू ऐड करने से क्या होता है, थ्री होता है। तो ए हो गया हमारा ट्वेल्व इंटू इलेवन का मल्टीप्लिकेशन ए जो मैंने किया ना, ए रूल मैंने एक वीडियो में डाली हूँ, वो देख लेना, ठीक है। तो one three two into ten हो गया, ठीक है। तो टेन तो वन थ्री टू लिख के उसके बाद जीरो डाल दो, हो गया तुम्हारा मल्टीप्लिकेशन। तो क्वेश्चन नंबर एफ का आंसर हो गया हमारा। अब क्या है question number G, G nine into minus three into minus six. तो क्या करना है देखो, अब देखो नाइन नाइन को पहले जैसे है रखो, अब ए दोनों को करो, ए दोनों माइनस माइनस तो मल्टीप्लाई करने से वो प्लस ही हो जाएगा, तो छोड़ो प्लस नहीं लिख रही हूँ। तो नंबर थ्री इंटू सिक्स क्या होता है एटीन, ठीक है। एटीन नाइन जा कितना होता है, एटीन नाइन जा, इसका भी एक वो जो ये है ना आ, आ, टेबल का एक रूल मैंने बोला था, एटीन इंटू नाइन ये कैसे होगा, ये कैसे होगा बोलो, तो नाइन एट क्या होता है, nine eight seventy two, seventy two का टू इधर लिखो प्लस इधर सेवन करो, तो नाइन प्लस सेवन क्या होता है देखो सिक्सटीन होता है, तो ये सिक्सटीन लिखो, तो एटीन इंटू नाइन क्या होगा वन सिक्सटी टू। और किसी को टेबल याद है वो तो बहुत बढ़िया बात है, तो टेबल याद है तो एटीन इंटू नाइन लिख लो वन सिक्सटी टू। तो ए हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर जी का आंसर, ठीक है। तो ए ट्रिक्स भी मैंने एक वीडियो में डाली हूँ, वो देख लेना, ठीक है। तो चलो क्वेश्चन नंबर एच, एच क्या है देखो minus eighteen into minus five into minus four, ये तीनों में माइनस है, तो हम क्या करेंगे दो दो करके करेंगे। तो पहले इजीली करने के लिए हम ए दोनों को करेंगे। तो फर्स्ट माइनस एटीन मैंने लिख लिया into minus four into minus five क्या होगा देखो minus five minus four plus होता है, माइनस माइनस प्लस हो गया फाइव इंटू फोर ट्वेंटी, ठीक है। अब देखो एक हो गया पॉजिटिव साइन, एक हो गया नेगेटिव साइन, ठीक है। तो एक पॉजिटिव एक नेगेटिव होने से, पॉजिटिव इंटीजर एक नेगेटिव इंटीजर होने से जो मल्टीप्लिकेशन के बाद जो नंबर आएगा उसके आगे क्या साइन होता है, माइनस साइन होता है। ये थ्योरी हमने थ्योरी पोर्शन में कवर किया। तो देखो 18 इंटू टू, जीरो के थोड़ी जीरो को भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, तो क्या होता है 18 टू जा, 18 टू जा कितना होता है 36, तो 36 लिख लो। अब जीरो को भूल गए थे वापस याद कर लो, याद करने से क्या होगा, याद करने से नहीं होगा, उसको डालना भी पड़ेगा इधर, तो 360 हो गया, ठीक है। अब साइन क्या होगा, माइनस साइन होगा, क्योंकि एक पॉजिटिव इंटीजर एक नेगेटिव इंटीजर है। तो ए हो गया हमारा एच का आंसर। अब देखो आई का आंसर, आई का क्या है देखो minus one into minus two into minus three into क्या है फोर। तो देखो मैं क्या कर रही हूँ, एक में ए दोनों को, एक में ए दोनों को मल्टीप्लाई कर रही हूँ। तो minus one into minus two क्या होगा, देखो एक नेगेटिव इंटीजर, ए भी एक नेगेटिव इंटीजर, दो नेगेटिव इंटीजर को मल्टीप्लाई करने से हमें क्या मिलता है, एक पॉजिटिव इंटीजर मिलता है। तो नंबर को हम मल्टीप्लाई करने से टू मिल रहा है, तो हमें ये दोनों का प्रोडक्ट प्लस टू मिला। अब क्या है, मल्टीप्लिकेशन साइन डालो। अब क्या है देखो, ए है नेगेटिव इंटीजर, ए है पॉजिटिव इंटीजर, तो क्या है एक नेगेटिव इंटीजर एक पॉजिटिव इंटीजर मल्टीप्लाई करने से एक नेगेटिव इंटीजर हमें मिलता है, तो ए हो गया माइनस ट्वेल्व। ओके, अब क्या करना है, ए दोनों को फिर से मल्टीप्लाई करना है। फिर से देखो ए है पॉजिटिव इंटीजर, ए है नेगेटिव इंटीजर, तो हमें क्या मिलेगा, एक नेगेटिव इंटीजर ही मिलेगा। तो पहले नंबर को मल्टीप्लाई करके क्या मिल रहा है, twelve into two twenty four और माइनस, ये हो गया हमारा आई का आंसर। अब देखो जी में क्या है, minus three into minus six into minus two into minus one. तो चलो पहले ए दोनों को कर लेते हैं और ए दोनों को कर लेते हैं। तो देखो माइनस थ्री माइनस सिक्स दो नेगेटिव इंटीजर, तो इसका प्रोडक्ट होगा ए पॉजिटिव इंटीजर, ए है एटीन। ओके, इंटू ए देखो दो नेगेटिव इंटीजर, तो ये दोनों का प्रोडक्ट क्या होगा, देखो टू होगा, ठीक है, तो आंसर होगा थर्टी सिक्स। तो एक चीज देखो, इधर देखो आई में क्या था, minus one minus two minus three और प्ला, प्लस फोर था, ठीक है। तो देखो one two three, three negative signs था, अल्टीमेटली रिजल्ट क्या हुआ, माइनस। वो क्या था, ऑड नंबर था माइनस का, इसलिए माइनस आया। इधर देखो one two three four, four, four क्या है, even number, even minus sign है, देखो इसमें क्या आया, प्लस। तो क्या है, ऑड नंबर का माइनस साइन का मल्टीप्लिकेशन है तो वो प्रोडक्ट में माइनस आएगा, नेगेटिव इंटीजर आएगा, लेकिन इवन नंबर का माइनस साइन का मल्टीप्लिकेशन है तो वो पॉजिटिव इंटीजर हमें मिलेगा। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन। अब हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे क्वेश्चन नंबर टू का सॉल्यूशन।